नमस्कार दोस्तों, आज मैं आपको आम की कलम बांधना सिखाने जा रहा हूं आम में कलम बनाने के तक्निक कलम बांधना वह क्रिया है जिसमें दो एक ही जाती के पोधे के गटे भाग इस प्रकार बांधे जाते है कि दोनों एक दूसरे से जुड़ जाए और नए पोधे के रूप में बढ़ने लगा आम में कलम बांधने के अनेको तरीके हैं और सबसे प्रसिद और अपनाया जाने वाला तरीका है हन्नी कलमबान जिसे हम पेच ग्राफ्टिंग और पेब ग्राफ्टिंग भी करते हैं इस तकनिक को अपनाने से पहले हम बीजू आम का रूट स्टॉक यानि मूल उरुथ तयार करते हैं इसमें पहले वर्ष घुठली यानि की बीज की भुवाई नरसरी में कर देते हैं बीज के अंकुरण होने के बाद 20 से 30 सेंटीमेटर की दूरी में बेड बनाकर लगा देते हैं बेड की चोड़ाई तीन फिट और लंबाई अपनी सुईदा के अनुसार रखनी चाहिए कलम बादने के लिए वर्ष टिक को तयार करने के लिए हम आम के मदर प्लांट से नई निकली साखाव में से सबसे स्वस्त साखा का चैन करते हैं साखा की अग्रव भाग से पत्तियों को सिकेटीयर की मदद से काट ले और उसे एक सप्ता के लिए पेड में लगा छोड़ देते हैं एक सप्ता के बाद पत्ति का निचला भाग जड़ जाता है और अग्रव भाग से बर्ष फुटने लग ले इस अवस्था में बर्ष टिक से 10 से 12 سंटिम्टर लंबाई में काट हैं यह बर्ष टिक कलम बाढने के लिए रिक्तम तयार है कलम बांदने के लिए रूट स्टोप को सिकेटीयर की मदद से जमीन से पंदरा से अठारा सेंटीमीटर पिंसाई पर काटने के बाद रने के मंध्य भागने, जार से पांच सेमी गेरा कटने, ग्राफ्टिंग नाइक की मरत से लगा जागने कितनी ही लंबाई का बड़ स्टिक के निखले भागने, विया का च्छीटे हैं इस छिले हुए बड़ स्टिक को रूट स्टोक के कटे हुए भाग में लगा देते हैं लगाने के बाद इसे अच्छी तरह दबा देते हैं ताकि पोदे का बड़ स्टिक और रूट स्टोक का केवियम अच्छी तरह से संपर्ग में आ जाए इस जोड को अच्छी तरव बांधने के लिए पॉलिथिन की पट्टी का इस्तमाल करते है जिसकी जोड़ाई 2 सेंटिमेटर और लंबाई तकरीबन 25-30 सेंटिमेटर होनी चाहिए इस पॉलिथिन को हाथ की मदद से जोड के आजपास बांध लेना है इस जोड को चुलने में गेड से 2 महीना लगता है इस जोड से तयार की हुई पोज कलमी पोज कहला दो है यहां कलम बांधने की प्रक्रिया पुर्ण होती है कलम तयार करने में यान देने योग्य बात है बर्ड स्टिक और रूट स्टोक की मोटाई एक समान होनी चाहिए प्लास्टिक से इसे सही तरीके से बांगना चाहिए मतलब कि धीलाया किला नहीं छोड़ा ग्राप्टिंग का कार्या समय से करना जोगे इस प्रक्रिया के लिए इस प्लाई से अगस्ट महिने का समय सबसे अच्छा मना जाता है ग्राप्टिंग में जोग में आने वाले ओजार जैसे कि सिकेटियर और नाइक्स काफ और टेज़ पुरिंग करें यह वीडियो अगर आपको अच्छा लगा हो तो कमेंट करके जरूर से हमें बताईएगा यह वीडियो देखने के लिए आपका धन्यवाद